जय हिंद दोस्तों, UDCRA में आपका स्वागत है। दोस्तों, अभी हम बात करेंगे फुटबॉल वर्ल्ड कप के अगले मैच की, जो कि मोरक्को और स्पेन के बीच खेला जाएगा। बट उससे पहले दोस्तों।
लेकिन दोस्तों इससे पहले एक इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट करनी है। दोस्तों आप सब लोग जीतना चाहते हो जीएल, है ना, ग्रैंड लीग हर कोई जीतना चाहता है, लेकिन सिर्फ एक गलती ना आपको जीएल जीतने नहीं देती। वो मैंने यहाँ पे अच्छी तरीके से बताई है वीडियो में, वही एक गलती बार बार आपको हरा रही है, है ना। और कोई ना कोई तो जीएल जीतता है ना। आप जब देखते हो, क्योंकि प्लेयर तो वही बाईस है ना, आप देखते हो यार कोई ना कोई तो बंदा जीएल जीतता है, है ना। और वो केवल वो दो परसेंट लोग हैं जिनको पता है, वो गलती नहीं करते वो लोग, है ना। दोस्तों इस वीडियो में बताया गया है कैसे आप उन दो परसेंट लोगों में शामिल हो सकते हो। इस वीडियो का लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, अदरवाइज मेरे टेलीग्राम चैनल पे तो पड़ा ही है, यहाँ पे देख सकते हो, है ना। तो चलिए दोस्तों अब आप वीडियो एंजॉय करिए, है ना। लेकिन एक बात ध्यान रखना, सबसे पहले दोस्तों सब्सक्राइब के बाद ना जब तक आप बेल आइकन पर जाकर ऑल पे क्लिक नहीं करेंगे ना, आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं आएगा। तो सब्सक्राइब के बाद बेल आइकन पर टिक ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों, और यो दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात, सॉरी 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 भूल गया, ये देखिए वीडियो लोगों को कितना पसंद आ रहा है। Thank you UDCRA for making such a amazing video, बहुत अच्छा वीडियो, आप लोग ज़रूर देखिए। धन्यवाद।
जय हिंद दोस्तों, UDCRA में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे फुटबॉल वर्ल्ड कप के राउंड ऑफ 16 के अगले मैच की, जो कि खेला जाएगा मोरक्को और स्पेन के बीच में। ये मैच काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है because Morocco surprisingly अपने ग्रुप को टॉप कर कर आ रही है और वहीं स्पेन का परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं रहा है। लास्ट मैच ये अपना आई थिंक साउथ कोरिया से हार गए थे। Let me check, I think South Korea ही था, सॉरी जापान से हारे थे लास्ट मैच ये, साउथ कोरिया से नहीं। ये लास्ट मैच अपना जापान से हार के आ रहे हैं और तो थोड़ा सा ये मैच फंसा हुआ हो सकता है, बाकी हम आगे डिस्कस करेंगे। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियोस इन्फॉर्मेटिव लगते हैं, अगर हमारे वीडियोस आपको नॉलेज देते हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल UDCRA को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ यूट्यूब पे जाकर ये बेल आइकन के पास जो सब्सक्राइब है वहाँ प्रेस करना है, ये सब्सक्राइब हो जाएगा। उसके बाद नोटिफिकेशंस को ऑल कर देना है, जिससे कि होगा क्या कि जो भी वीडियोस हम अपलोड करेंगे उनका नोटिफिकेशन आपको टाइमली पहुंच जाएगा और आप उन वीडियोस की मदद से अपनी एक बैलेंस्ड और एक विनिंग टीम बना सकते हैं। तो आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, एक बार लाइनअप्स देख लेते हैं।
तो कुछ इस तरह की लाइनअप होने वाली है मोरक्को और स्पेन की। पहले स्पेन की बात कर लेते हैं, क्योंकि अगर आप प्लेयर टू प्लेयर जाएंगे तो स्पेन मोरक्को से काफ़ी आगे है। बट आज के मैच में एक ख़ास चीज़ होगी, वो ये कि आपको इतना टैलेंट फील्ड पे दिखाई देगा, अपकमिंग टैलेंट, रॉ टैलेंट, मतलब अमेजिंग प्लेयर्स हैं, यंग प्लेयर्स हैं जो अभी उतना बड़ा नाम नहीं बना पाए हैं, बट जो फुटबॉल की जानकारी रखते हैं वो ये जानते हैं कि ये सब आगे जाके सुपरस्टार्स बनेंगे। दोनों ही टीमों में बहुत ज़्यादा टैलेंट है। स्पेन को तो हम सब जानते ही हैं, बट मोरक्को में भी बहुत टैलेंटेड प्लेयर्स हैं। तो आइए उनकी बात कर लेते हैं एक बार, और एक बार अपने नोट्स को खोलते हैं। तो शुरुआत करते हैं फॉरवर्ड से। तो जो पहले फॉरवर्ड हम डिस्कस करेंगे वो है अल्वारा मुराटा, अल्वारो मुराटा। ये स्पेन के सेंटर फॉरवर्ड हैं, ये आपको दिख रहे हैं अपनी स्क्रीन पे सात नंबर। ये बंदा इस वर्ल्ड कप में अभी तक तीन गोल मार चुका है और एक असिस्ट कर चुका है, ठीक है। इसका अटैक आपको जैसे दिख रहा है स्क्रीन पे 74 है, क्रिएटिविटी 61 है। 126 मिनट खेले हैं इस वर्ल्ड कप में। अब इस प्लेयर का कुछ ऐसा है कि ये बड़ा ही अनप्रडिक्टेबल है। ये मारेगा तो एक मैच में दो दो तीन तीन गोल मार जाएगा, असिस्ट कर जाएगा, और नहीं मारेगा तो कुछ भी नहीं करता पूरे मैच में। इस वक्त ये अच्छी फॉर्म में है, इसका सिलेक्शन परसेंटेज 93 है, तो इसको हमें अपनी टीम में लेना ही होगा। नेक्स्ट आपको दिखेंगे असेंसियो। असेंसियो ये एक बहुत बड़ा टैलेंट है, ठीक है। ये रियल मैड्रिड से खेलते हैं और बहुत ही टैलेंटेड प्लेयर हैं। ग्यारह नंबर आपको दिख रहे हैं अपनी स्क्रीन पे। ये राइट विंग फॉरवर्ड खेलेंगे। और इस बंदे की बात करें तो इसका अटैक 77 है, क्रिएटिविटी 66, टेक्निकलिटी 67। इस वर्ल्ड कप में ये एक गोल मार चुका है, 168 मिनट्स खेले हैं और ये पॉइंट्स आपको देगा chance क्रिएशन से, कॉर्नर्स ले सकता है और गोल स्कोर करने में भी सक्षम है। लेकिन इसका ये भी है कि ये अराउंड 65 टू 70 मिनट सब्सटीट्यूट कर दिया जाएगा। बहुत अच्छा प्लेयर है, सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी कम दे रखा है इसका। I think लोगों को शायद ये नॉलेज नहीं है कि आज फेरान टोरेस नहीं स्टार्ट करेंगे, एसेंसियो स्टार्ट करेगा। बाकी लास्ट मिनट पे देखते हैं, अगर फिटनेस रही फेरान टोरेस की तो वही स्टार्ट करेंगे, क्योंकि वो अपने मैनेजर का फेवरेट है। तो अगर वो सेवेंटी परसेंट भी फिट होगा तो मैनेजर उसी को स्टार्ट कराएगा, एसेंसियो को नहीं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट हम बात कर ले हैं मोरक्को के सेंटर फॉरवर्ड एन नेसरी की। एन नेसरी की बात करें तो दोस्तों एक सेकेंड, हाँ दोस्तों, एन नेसेरी की बात करें तो इनका अटैक 68 है, एक गोल वर्ल्ड कप में मार चुके हैं, 244 मिनट खेले हैं। और ये भी आपको पॉइंट सिर्फ तभी देंगे अगर ये गोल स्कोर करते हैं। 19 नंबर जो आपको अपनी स्क्रीन पे दिख रहे हैं। और इनका जो सिलेक्शन परसेंटेज है वो पैंसठ परसेंटेज है। हेडर्स में बहुत अच्छे हैं ये, हेडर्स से बड़े अच्छे अच्छे गोल मारते हैं ये, तो थोड़ा सा ट्रिकी है ये प्लेयर। आगे बढ़ते हैं, आगे आपको देखेंगे बुफॉल, बुफाल जो कि खेलेंगे लेफ्ट विंग फॉरवर्ड। दोस्तों ये बंदा बहुत ही टैलेंटेड प्लेयर है, 17 नंबर, ठीक है। और ये बंदा आपको, आप इसका अटैक देखिए 78, क्रिएटिविटी देखिए 75, टेक्निकलिटी 72, ठीक है। अब इसका ज़रा सिलेक्शन परसेंटेज आप देखिए 4%। लोगों को नॉलेज ही नहीं है, अगर वो एक मैच में ख़राब खेल गया तो लोगों ने उसे ड्रॉप कर दिया है, ठीक है। मैं इसे अपनी टीम से कभी ड्रॉप नहीं करूँगा, ठीक है। और ये फर्स्ट चॉइस पेनल्टी टेकर भी हैं, जो कि क्रंच मैचेस में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। बहुत ही डेंजरस प्लेयर है ये। लास्ट मैच में इसने ग्लिम्सेस दिखाए भी थे, बहुत अच्छा खेल रहा था, इसके मैनेजर ने इसे सब्सटीट्यूट कर दिया तो ये बहुत नाराज़ भी हो गया था, बट ये बहुत टैलेंटेड प्लेयर है। अब स्ट्राइकिंग ऑप्शन ऑप्शंस में जो हमने चार स्ट्राइकर्स डिस्कस किए हैं वो हैं, एक सेकेंड, वो हैं Morata, Asensio, En Nesyri and Boufal. First choice होंगे मेरे बुफॉल, ठीक है। बहुत टैलेंटेड हैं, अभी ड्यू हैं इस वर्ल्ड कप में, ये पक्का कुछ ना कुछ करके जाएंगे आज। बड़े मैच में बड़ा प्लेयर, क्योंकि बड़ा प्लेयर वही कहलाता है जो बड़े मैच में अच्छा परफॉर्म करता है, तो ये मेरी टीम में ज़रूर रहेंगे। सेकंड, आपके पास ऑप्शन है, या तो आप एसेंसियो को ले सकते हैं या आप मोराटा को ले सकते हैं। एसेंसियो रिस्की होगा क्योंकि सिर्फ 8% सिलेक्शन है, और मोराटा सेफ होगा क्योंकि 93% सिलेक्शन है। तो मेरे हिसाब से अभी के लिए आप मोराटा को ही अपनी टीम में रखिए। आगे बढ़ते हैं, आते हैं मिडफील्डर्स पे। अब मिडफील्डर्स की बात करें तो फर्स्ट जो आपको दिखाई देंगे वो दिखाई देंगे मोरक्को से हाकिम ज़ियाक। ये राइट विंग फॉरवर्ड खेलेंगे, जैसे आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। ये बंदा भी बहुत ज़्यादा टैलेंटेड है। ये इंग्लिश प्रीमियर लीग में चेल्सी फुटबॉल क्लब से खेलता है। थोड़ा इसका फॉर्म डाउन है, उसके काफ़ी अलग रीजंस हैं, बट ये बंदा बहुत टैलेंटेड है। अपने दिन पे ये किसी भी डिफेंस को डिस्ट्रॉय कर सकता है, ठीक है। इसका आप अटैक देखिए, इसका अटैक है 78, creativity 73, technicality 67 and tactically 61। इस वर्ल्ड कप में ये एक गोल मार चुका है और एक असिस्ट कर चुका है। चार चांसेस इसने क्रिएट किए हैं अभी तक, 256 मिनट लिए खेला है और जहाँ तक है ये पूरे 90 मिनट्स खेलेगा इस मैच में। बहुत टैलेंटेड मिडफील्डर है ये, चांसेस क्रिएट करेगा, गोल मारेगा, अमेजिंग गोल्स मार सकता है ये।
असिस्ट के इसके बहुत हाई चांसेस रहेंगे और फ्री किक्स कॉर्नर्स भी ले सकता है। सिलेक्शन परसेंटेज का 97 परसेंट है, तो इसे ड्रॉप करने का कोई मतलब ही नहीं बनता। उसके उसके बाद आते हैं स्पेन के डैनी ओल्मो। ये लेफ्ट विंग फॉरवर्ड खेलेंगे, लेफ्ट विंग फॉरवर्ड, हाँ ये रहे इक्कीस नंबर, ये लेफ्ट विंग फॉरवर्ड खेलेंगे। ये बंदा भी बहुत टैलेंटेड प्लेयर है, ठीक है। इसका अटैक 73 है, क्रिएटिविटी 70, टेक्निकलिटी 60। इस वर्ल्ड कप में अभी तक ये एक गोल मार चुका है और एक असिस्ट कर चुका है। पाँच चांसेस ने क्रिएट किए हैं और दो सत्तर मिनट खेला है, यानी कि सारे मैचेस ने पूरे पूरे खेले हैं। पॉइंट्स आपको ये chance क्रिएशन से देगा, गोल स्कोर से देगा, फ्री किक से देगा, कॉर्नर से देगा। मस्ट पिक है, सिलेक्शन परसेंटेज 95 परसेंट है। नेक्स्ट आते हैं उनाही, जो कि लेफ्ट विंग पे खेलेंगे मोरक्को के लिए। ये है उनाही, आठ नंबर। ये प्लेयर, इसकी क्रिएटिविटी 63 है, टेक्निकलिटी 57। वर्ल्ड कप में अभी तक ये दो चांसेस क्रिएट कर चुका है, दो टैकल, दो इंटरसेप्शन। ज़्यादातर ये डिफेंसिव पॉइंट्स ही देगा, बट एक और एक या दो चांसेस भी क्रिएट कर सकता है। अराउंड सत्तर पचहत्तर मिनट पे सब्सटीट्यूट भी हो सकता है। सिलेक्शन परसेंटेज का सत्तावन परसेंट है। आगे बढ़ते हैं, आगे आते हैं गवीरा, इन्हें गावी भी कहा जाता है। ये राइट विंग पे खेलेंगे। आ, मैं दिखा देता हूँ, ये गावी गवीरा ही हैं। ये राइट विंग पे खेलेंगे। ये यंग प्लेयर है, बहुत ही टैलेंटेड प्लेयर है और ज़्यादातर पॉइंट ये डिफेंसिव पॉइंट्स देगा। एक गोल मार चुका है इस वर्ल्ड कप में। क्रिएटिविटी इसकी 64 है और हाँ सिलेक्शन परसेंटेज इसका 47 परसेंट है। आगे बढ़ते हैं, आगे आते हैं बुस्केट्स, जो कि खेलेंगे एज अ सेंट्रल मिडफील्डर। इनकी क्रिएटिविटी 67, technicality 64, defence 62 and tactically 73। इस वर्ल्ड कप में ये तीन चांसेस क्रिएट कर चुके हैं, 244 मिनट खेले हैं और ये भी जहाँ तक है पूरे 90 मिनट खेलेंगे। ज़्यादातर डिफेंसिव पॉइंट्स ही देंगे आपको, डिफेंसिव के टैकल इंटरसेप्शन और पासिंग के पॉइंट्स, chance क्रिएशन के भी पॉइंट दे सकते हैं, असिस्ट भी इनका आ सकता है। सिलेक्शन परसेंटेज इनका 37 परसेंट है। आगे बढ़ते हैं, आगे आते हैं सबीरी, जो कि मोरक्को के लिए खेलेंगे राइट विंग पर। बंदो दोस्तों ये बंदा सुपर टैलेंटेड है, ग्यारह नंबर, ये इटालियन सीरिया में खेलता है, ठीक है। अटैक इसका 64 है, क्रिएटिविटी 63, इसके एट्रीब्यूट्स पे आप मत जाइए। इस वर्ल्ड कप में एक असिस्ट कर चुका है और I think सिर्फ नाइन्टी फाइव मिनट्स खेला है अभी तक पूरे वर्ल्ड कप में। आ, इसके साथ प्रॉब्लम ये है कि ये हो सकता है कि अराउंड साठ पैंसठ सत्तर मिनट पे सब्सटीट्यूट कर दिया जाए, ठीक है ना। chance क्रिएट करेगा ये, डिफेंसिवली आपको इंटरसेप्शन के पॉइंट्स देगा, ये गोल भी स्कोर कर सकता है, बहुत टैलेंटेड है, डेंजरस प्लेयर है ये। सिलेक्शन परसेंटेज इसका सोलह है, इसलिए इसको पिक करना थोड़ा रिस्की हो जाता है। तो आगे देखते हैं, आगे आते हैं पेड्री। पेड्री आपको ये प्लेटफॉर्म्स पे पी गोंजालेस के नाम से दिखाई देंगे। ये जो है वो लेफ़्ट विंग पे खेलेंगे, ठीक है। ये पेड्री जो आपको दिख रहे हैं छब्बीस नंबर, ये बंदा भी सुपर टैलेंटेड है, ठीक है। इसका अटैक 63 है, क्रिएटिविटी 74 है और टेक्निकलिटी 71। इस वर्ल्ड कप में ये चार चांसेस क्रिएट कर चुका है अभी तक और दो सौ सैंतीस मिनट खेला है, बहुत टैलेंटेड है। ये आपको 25 से 30 पॉइंट तो दे के जाएगा ही जाएगा विदाउट गोल और असिस्ट के, ठीक है। डिफेंसिव पॉइंट्स देगा आपको, पासिंग के पॉइंट्स देगा, chance क्रिएशन, असिस्ट, गोल सब कुछ कर सकता है। बहुत ही डेंजरस प्लेयर है। सिलेक्शन परसेंटेज का सिर्फ चौदह परसेंट है, है ना। आ, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद जो लास्ट मिडफील्डर हमें हैं अवेलेबल वो है अमराबत। ये मोरक्को के लिए खेलेंगे, चार नंबर सेंट्रल मिडफील्ड में, ठीक है। ये बंदा बहुत ही फिजिकल है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। ये दूसरी टीम के प्लेयर्स को दर्द पहुंचाता है बेसिकली, <laughs> उन्हें गिराएगा, चोट मारेगा, डिफेंसिव वर्क करता है। तो दो सत्तर मिनट खेला है ये, हर मैच में नब्बे मिनट खेला है ये, पूरा मैच खेला है। तो ये ज़्यादातर डिफेंसिव पॉइंट्स देगा आपको, पासिंग के पॉइंट्स देगा। सिलेक्शन परसेंटेज सिर्फ चार परसेंट है। तो अब जो आठ मिडफील्डर्स हमने डिस्कस करे हैं उनमें से हम सेलेक्ट कर लेते हैं क्या किस किस को हम ले सकते हैं। एक सेकेंड, हाँ जी, ये जाइक, ठीक है। अब जो फर्स्ट चॉइस रहेगी मेरी वो रहेंगे हाकिम जियाक, ठीक है। इनका सिलेक्शन परसेंटेज 97% है, ड्रॉप करने का मतलब बनता नहीं। सेकंड जो मेरे ऑप्शन सिलेक्शन होंगे वो होंगे ऑल्मो, इनका भी सिलेक्शन 95% है और ये हर तरीके से आपको पॉइंट्स देके जाएंगे। उसके बाद है पेड्री, जिनका सिलेक्शन परसेंटेज सिर्फ 14% है। एक सेकेंड, हाँ यहाँ पे अब आप पेड्री को देखें, इनका सिलेक्शन परसेंटेज सिर्फ 14% है, बट मेरे ये आज के गेम चेंजर रहेंगे और मैं अपनी टीम में इन्हें लूँगा। चौथा, अगर आप चार डिफेंडर्स ले रहे हैं डिफेंस में या फिर उससे कम ले रहे हैं, देन आप इन दोनों में से किसी एक को पिक कर सकते हैं, बुस्किट्स या सबीरी, ठीक है। बुस्किट्स सेफ ऑप्शन होगा, सबीरी रिस्की ऑप्शन होगा, ठीक है। और ये आप इन दोनों में से, इन दोनों को आप, इन दोनों में से किसी एक को आप तभी ले पाएंगे अगर आप चार डिफेंडर्स के साथ जाते हैं या तीन। अगर तीन के साथ जाते हैं तो आप दोनों भी ले सकते हैं, बट थोड़ा रिस्की हो जाएगा। तो चार डिफेंडर्स आई थिंक बिल्कुल परफेक्ट है। तो ये हमारा सिलेक्शन है अभी तक मिडफील्डर्स में से। अब बात कर लेते हैं डिफेंडर्स की। डिफेंडर्स में दोस्तों जो फर्स्ट ऑप्शन हमें मिलेगा वो दिखेगा हकीमी का, जो कि बहुत ही टैलेंटेड प्लेयर हैं और ये राइट बैक पे खेलेंगे मोरक्को के लिए। नंबर दो आपको अपनी स्क्रीन पे दिख रहे हैं, ठीक है। ये टैकल इंटरसेप्शन के पॉइंट्स बहुत देगा, ठीक है, असिस्ट के चांसेस भी रहते हैं और ये शॉट्स भी लेता है गोल पे, तो उसके गोल आने के चांसेस भी रहते हैं। तो ये पूरे गेम में आपको नज़र आएगा, ठीक है। और क्रिएटिविटी इसकी 62 है, डिफेंस इसका 61, ठीक है। और सिलेक्शन परसेंटेज इसका 96% है, तो ये मस्ट पिक हो जाता है। नेक्स्ट आपको दिखेंगे जॉर्डी एल्बा। ये भी बंदा अब तो ये लेजेंड हो गया है खैर स्पेन का, आ, बहुत टैलेंटेड प्लेयर है। लेफ्ट बैक पे खेलेगा ये स्पेन के लिए, मैं आपको दिखा देता हूँ 18 नंबर, ये लेफ्ट बैक पे खेलेगा, ठीक है। क्रिएटिविटी इसकी 78 है, डिफेंस इसका 64 है और टैक्टिकली 60। इस वर्ल्ड कप में ये तीन असिस्ट कर चुका है, चार चांसेस क्रिएट कर चुका है, बहुत ही अटैकिंग है। एक सौ अड़सठ मिनट टोटल ये खेला है इस वर्ल्ड कप में, और ये जहाँ तक मुझे लगता है पूरे नब्बे मिनट खेलेगा। और ये आपको tackle interception, passes, chance creation, assist, इन सब के पॉइंट्स देके जाएगा और गोल भी मार सकता है, ठीक है ना। सिलेक्शन परसेंटेज का 95% है, तो इन्हें हमें पिक करना ही होगा। नेक्स्ट आते हैं रॉड्री, जो कि खेलेंगे as a right centre back, सोलह नंबर। वैसे तो ये सेंट्रल डिफेंसिव मिडफील्डर हैं, लेकिन स्पेन में इन्हें अभी सेंटर बैक पे पोजीशन पे खिलाया जा रहा है। ये बंदा आप देखिए, इसका इसकी क्रिएटिविटी 67 है, technicality 68, defence 73 and tactically 82। तो ये गेम टीम के मैनेजर के हिसाब से चलता है और बहुत अच्छा चलता है। दो सत्तर मिनट खेला है, सारे मैचेस पूरे पूरे खेले हैं इसने। पासेस से पॉइंट्स देगा मोस्टली आपको, टैकल इंटरसेप्शन एक या दो कर सकता है, चांस भी क्रिएट कर सकता है। हेडर्स से बहुत अच्छा है ये, हेडर्स पे गोल भी आ सकता है इसका, जब कॉर्नर्स होंगे तो इस पर नज़र रखिएगा। और ये मैक्सिमम पासेस कर सकता है आज के मैच में। आई थिंक इसने लास्ट मैच में जापान के खिलाफ आई थिंक 204 पासेस किए हैं, ठीक है। 204 पासेस का मतलब है दोस्तों, अगर आप पाँच से डिवाइड करें तो फाइव फोर द ट्वेंटी, अराउंड चालीस पॉइंट तो ये पासेस के ही दे गया, ठीक है। तो ये बंदा मस्ट हो जाता है। सिलेक्शन परसेंटेज भी इसका 92% है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे नेक्स्ट आते हैं लापोर्टे। लापोर्टे खेलेंगे लेफ्ट सेंटर बैक पे, ठीक है। ये बंदा भी, इसका आप डिफेंस देखें 80 है, टैक्टिकली 76 और 180 मिनट खेला है इस वर्ल्ड कप में। ज़्यादातर पॉइंट्स आपको ये पासिंग के ही देगा, एक दो टैकल इंटरसेप्शन भी कर सकता है। ये भी हेडर्स में बहुत अच्छा है, इसके भी हेडर्स में गोल आने के चांसेस बहुत हाई रहते हैं। तो इसका सिलेक्शन परसेंटेज 28% ही है खाली। नेक्स्ट आते हैं साइस, ये मोरक्को के सेंटर बैक हैं, ये भी बंदा बहुत अच्छा डिफेंडर है। ये आपको लेफ्ट सेंटर बैक पे खेलते दिखाई देंगे। डिफेंस इसका 79 है, टैक्टिकली 68, दो सत्तर मिनट खेला है, पूरे मैचेस खेले हैं इसने सारे सारे। और टैकल इंटरसेप्शन के साथ तो बहुत अच्छा है अपने क्लब के लिए। क्लब के लिए तो ये बहुत टैकल इंटरसेप्शन के पॉइंट देता है, बट कंट्री के लिए एक या दो ही टैकल इंटरसेप्शन इसके आते हैं, मोस्टली ये पासेस के ही पॉइंट देता है। हेडर्स में बहुत अच्छा है ये भी। सिलेक्शन परसेंटेज इसका 22 है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं माजुरी, मजरावी, ये नंबर तीन आपको दिख रहे हैं अपनी स्क्रीन पे, ये बंदा लेफ्ट बैक पे खेलेगा इनके लिए, ठीक है। इसका डिफेंस 73 है, टैक्टिकली 60 और 240 मिनट खेला है इस वर्ल्ड कप में। तो ज़्यादातर ये आपको डिफेंसिव पॉइंट्स ही देके जाएगा। बहुत टैलेंटेड है ये भी, बायर्न म्यूनिक के लिए खेलता है ये, जर्मन बुंदेसलीगा में। 15-20 पॉइंट ही दे पाएगा ये अगर क्लीन शीट नहीं होती है इसकी टीम की, ये आप ध्यान रखिएगा, अगर स्कोर या असिस्ट नहीं करता है तो। सिलेक्शन परसेंटेज सिर्फ चौदह परसेंट है। नेक्स्ट आते हैं एन एगवार्ड, ये राइट सेंटर बैक पे खेलेंगे मोरक्को के लिए। ये बंदा पूरे मिनट्स खेलेगा, देखिएगा आप, इसने अभी तक सारे मैचेस खेले हैं, पाँच नंबर और पूरे पूरे मैचेस खेले हैं। लास्ट मैच में से ओन गोल हो गया था, बट वो हो जाता है कभी कभी। ये ज़्यादातर आपको डिफेंसिव पॉइंट्स ही देकर जाएगा, पंद्रह से बीस पॉइंट देगा ये भी अगर क्लीन शीट नहीं होती है और अगर गोल या असिस्ट इसका नहीं आता है। ज़्यादातर ये पासेस से पॉइंट देगा, टैकल इंटरसेप्शन कर सकता है एक दो। सिलेक्शन परसेंटेज इसका काफ़ी कम है, सात परसेंट। नेक्स्ट आते हैं स्पेन के डैनी कार्वाहाल, ये राइट बैक पे खेलेंगे, ठीक है, नंबर दो, ये राइट बैक पे खेलेंगे। ये बंदा काफ़ी टैलेंटेड है, क्रिएटिविटी इसकी 64 है और डिफेंसिवली 71, टैक्टिकली 64। ज़्यादातर डिफेंसिव पॉइंट्स ही देगा। लास्ट मैच में इसको 45 मिनट के लिए ही खिलाया गया था, सेकंड हाफ में लाया गया था। सिलेक्शन परसेंटेज भी सिर्फ दो ही है। प्लेयर तो बहुत टैलेंटेड है, बट अभी इस सिनारियो में इसे लेना रिस्की होगा। तो आइए दोस्तों, आप डिफेंस डिफेंडर सेलेक्ट कर लेते हैं अपना कि क्या क्या डिफेंडर्स हमारी टीम में रहेंगे। तो जो फर्स्ट हमारा सिलेक्शन होगा वो होगा हकीमी का, क्योंकि इसका सिलेक्शन परसेंटेज 96 है और tackle interception, chance creation, assist, goal सब कुछ करने में माहिर है। दूसरा जॉर्डी अल्बा, इसका सिलेक्शन परसेंटेज 95% है, टैकल इंटरसेप्शन, अटैकिंग बहुत है ये, असिस्ट गोल दोनों में कंट्रीब्यूट कर सकता है ये, तो second option Jordi Alba. Third होगा रॉड्री, जिसका सिलेक्शन परसेंटेज 92% है, ज़्यादातर पासेस ही करेगा ये, हेडर से गोल मार सकता है। फोर्थ लापोर्टे, इसका सिलेक्शन परसेंटेज सिर्फ 28% है, ये भी आपको मोस्टली पासेस से पॉइंट देगा, एक आध टैकल इंटरसेप्शन कर सकता है और हेडर से गोल मारने के चांसेस काफ़ी हाई हैं। कॉर्नर्स के टाइम इस पर नज़र रखिएगा आप। फिफ्थ ऑप्शन है, अगर आपको लगता है कि गेम्स लो स्कोरिंग जाएगा तो आप आ, जो मैंने मिडफील्ड में आपको ऑप्शन दिया था, एक सेकंड में आपको दिखा देता हूँ। हाँ, जैसे जो फोर्थ ऑप्शन मैंने आपको दिया है सिलेक्शन ऑफ मिडफील्डर्स में, आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं बुस्केट्स और सबीरी। अगर आपको लगता है कि ज़रा डिफेंसिव गेम जाने वाला है, ज़ीरो ज़ीरो स्कोर रहेगा, तो आप बुस्केट्स सबीरी को ड्रॉप करके इन दोनों को मत पिक करिए, चौथा मिडफील्डर मत लीजिए और आप साइस या मजूरी में से किसी एक को पिक कर लीजिए, ठीक है, ये ऑप्शन आपके पास रहेगा। तो आइए दोस्तों एक बार अपनी फाइनल टीम भी तैयार कर लेते हैं। तो एक बार क्लियर कर लेते हैं सब। अब इसको खोल लेते हैं। तो सबसे पहले चलते हैं फॉरवर्ड्स पे। सिलेक्शन ऑफ फॉरवर्ड्स आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं। तो फर्स्ट बुफाल, सेकंड असेंसियो और मुराटा में से एक। अभी के लिए हम लेंगे मुराटा और बुफाल, ये दो आ गए हमारी टीम में। उसके बाद आते हैं मिडफील्ड में। मिडफील्ड में अगर हम चलें सिलेक्शन ऑफ मिडफील्डर्स में, तो Ziyech first, Olmo second, Pedri third. Ziyech first, Olmo second, Pedri, sorry ये तो गवी गावी हैं, पेड्री ये हैं, पी गुंजाल गुंजालिस, ठीक है, ये थर्ड हो गए। फोर्थ आप बुस्केट्स या सबीरी में से एक ले सकते हैं। मैं बुस्केट्स के साथ जा रहा हूँ, मैं सेफ जा रहा हूँ। सबीरी भी बहुत टैलेंटेड है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आते हैं defenders. First Hakimi, second Jordi Alba, third Rodri, fourth Laporte. Hakimi, Jordi Alba, Rodri, Laporte, ठीक है। ऑप्शन मैंने आपको बता दिया है, या तो बुस्केट्स को ड्रॉप करके आप साइज़ को ले सकते हैं या मा, मा, माजुराई को ले सकते हैं। गोलकीपर हम मोरक्को का ही लेंगे, ये थोड़ा ध्यान रखिएगा कौन स्टार्ट करता है। लास्ट मैच में गड़बड़ हो गई थी, इन्होंने लास्ट मैच में लास्ट मोमेंट पे अल मोहम्मदी को खिला दिया था बोनो की जगह, तो इसका थोड़ा आज हम ध्यान रखेंगे। अभी के लिए हम यही रखते हैं। ये हमारी टीम बनी है फाइनल। अब कैप्टन वाइस कैप्टन के ऑप्शंस देख लेते हैं। देखिए, अगर आप सिलेक्शन ऑफ फॉरवर्ड्स में जाएं तो जो यहाँ बेस्ट ऑप्शन दिखता है वो दिखता है मुराटा, कैप्टन वाइस कैप्टनसी का, ठीक है, ये सेफ ऑप्शन होगा। एसेंसियो को तो नहीं, लेकिन हाँ बूफाल एक रिस्की वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन ज़रूर है, बहुत टैलेंटेड प्लेयर है और आज ये बंदा कुछ कर सकता है, मुझे पूरा फीलिंग आ रहा है, ठीक है। और स्ट्राइकर से ये हो गए। अब मिडफील्ड से हमारे पास क्या ऑप्शन हैं कैप्टन वाइस कैप्टनसी के, ये देख लेते हैं। तो जो सेफ है वो है ऑल्मो, ठीक है, कैप्टन वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन, रिस्की जियाक, ठीक है। अब डिफेंस में चलते हैं, सिलेक्शन ऑफ डिफेंडर्स। इसमें जो बेस्ट ऑप्शन है वो है Jordi Alba, captain vice captaincy का, ठीक है। तो अब हमारे पास क्या क्या ऑप्शन हो गए, अटैक में मोराटा, मिडफील्ड में ओल्मो और डिफेंस में जॉर्डी अल्बा, ठीक है। तो अभी के लिए मैं कैप्टन बनाऊंगा ओल्मो को और वाइस कैप्टन बनाऊंगा मोराटा को। आप वाइस कैप्टन अल्बा को भी बना सकते हैं, ठीक है। सिर्फ मोराटा का फॉर्म अभी अच्छा है, बट इसका फॉर्म का कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये कभी भी ट्रिप कर जाता है। तो आप सेफ जाना चाहते हैं तो आप एल्बा को भी बना सकते हैं, ठीक है। तो अभी के लिए फाइनल टीम हमारी ये रहेगी।
तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा और फाइनल टीम में जो भी चेंजेस होते हैं वो आपको टेलीग्राम पे मिलेंगे। टेलीग्राम से अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे यूट्यूब पे जाएं, किसी भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रेस करें और वहां जाकर आप मोर पे प्रेस करें। मोर पे प्रेस करने के बाद दोबारा से मोर पे प्रेस करें और लिंक पे हमारे टच करें और आप हमारे चैनल के साथ जुड़ जाएंगे। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।